सब्सक्राइब कीजिए निकूल सीडावी चैनल को और नए वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकोन को दबादा आप हेलो अब्रिवन वेल्कम बेक टो अनधर वीडियो मैं अंडी बापु एक बार फिर से आप सभी का हमारी चैनल को स्वागत रता हूँ जैसा कि आप जानते हैं कि हम फरेक बीडियों मैं एक नए जगए पर चलता है तो आज भी हम एक नहीजगा के लिए निकल पड़े हैं तो अभी हम खड़े है बरोडा एक्सपरिस है वे पर हैंदाबाद से बरोडा जा रही है बरोडा से शाएंगे जाम्बूोरा नेशनल परक किया सबनाएं परोडा यहाँ पे हमारा नास्ता शानल हो रहा है झाल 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 17-40 km की दूरी पर स्थीत है यहां गुजरात की मद्द यूगीन राजदानी रह चुकी है हम अभी जिस जगह पे एंटर हो रहे हैं वहां पे साह जी सवाई जी के डेरे है जहां पे एक पिराणा मंदीर है और वहां पे ऐसी माननेता है कि एक पत्थर है जिसके उपर बैटके अगर कोई मननत रखी जाती है तो पत्थर 360 डिगरी गुमने लगता है और जितनी स्पीड से मननत पूरी होने वाली है उतनी ज्यादा स्पीड से वो पत्थर गुमता है तो हमारे कुछ दोस्तों ने भी उदर मननत रखी और देखा कि पत्थर कितनी स्पीड से गुमता है चांपा नेर में पीराना मंदिर देखने के बाद हम आये हुए है जामी मस्जीद जो कि यह काफी पुरानी मस्जीद है तो वहां की विजिट करेंगे और कुछ फोटोग्राफी करेंगे अब देख सकते हैं जामी मस्जीद यह मस्जीद पुरानी मस्जीदों में से एक है जो की एमदाबाद में आई हुई मस्जीद से बिलकुल मिलती जुलती है और काफी प्राचीन मस्जीदों में से एक है जो की काफी ज्यादा प्रसिद है अभी दोबेर के बारा बजे हैं और हमने चांपा नेर गुम लिया है यह जो रास्ता जाता है वो पावागर्ड महकाली माता के परवत पे जाता है तो हमने अभी यहाँ पे चांपा नेर गुम लिया है चांपा नेर में इस मजडीद देखा है पूराना कुछ समारक है वो सब देखे तो अभी हमारा खाने का टाइम होगा लंच टाइम तो लंच के बाद हम जाएंगे बाद जाएंगे हाथनी माता दोज वाटरफॉल है वहा पेश्टे होगा और कल जांबू बड़ा का पूरा सफर रहे हैं